आइए चलें जीडी ग्लोबल स्कूल की ओर। पढ़ेगा बच्चा, बढ़ेगा बच्चा, तरक्की करेगा। Azamgarh GD global school Kartalpur bypass Azamgarh. सेवा करने का अवसर जरूर दें, बच्चों का भविष्य संवर जाएगा।
आप देख रहे हैं न्यूज नाइन भारत। रखे आपको सबसे आगे।
नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ नाइन भारत। मैं हूँ आपके साथ अंजलि। चलिए रुक करते हैं खबरों की ओर।
झाँसी में पानी की समस्या को लेकर इलाहाबाद बैंक चौराहे समीप वार्ड क्रमांक इक्यावन निवासी दर्जनों महिलाएँ आज संघर्ष सेवा समिति कार्यालय पहुँची, जहाँ उन्होंने बताया नगर निगम द्वारा बनाए गए नाले से उनके घर के नालों की पाइपलाइन दब गई है, जिससे पानी आना बंद हो गया। साथ ही वहाँ लगे हुए हैंडपंप को नगर निगम द्वारा हटा दिया गया है, जिससे उनका पानी प्राप्त करने का दूसरा विकल्प भी समाप्त हो गया। महिलाओं के द्वारा बताया गया कि क्षेत्रीय सभासद को सारी जानकारी होने के बाद भी समस्या के निस्तारण का कोई प्रयास नहीं किया गया, न ही वैकल्पिक रूप से जल के टैंकर की व्यवस्था की जा रही है, जिससे गर्मी के मौसम में उनका जीवन अस्त व्यस्त होता जा रहा है। महिलाएँ पानी की व्यवस्था के लिए जगह जगह भटक रही हैं। क्षेत्रीय निवासियों का दो टूक कहना है कि यदि उनके क्षेत्र में जल की समस्या का निस्तारण नहीं किया जाता तो वह चुनाव में अपने मत का प्रयोग नहीं करेंगे। साथ ही उन्होंने बताया कि पूर्व में भी वे संघर्ष सेवा समिति कार्यालय आ चुके हैं, जहां उनकी समस्याओं का निस्तारण किया गया। साथ ही उन्होंने यह उम्मीद जताई है कि इस बार भी डॉक्टर संदीप द्वारा उनकी सहायता की जाएगी। वहीं संघर्ष सेवा समिति के संस्थापक डॉक्टर संदीप ने कहा कि गर्मियों के मौसम में अधिकांश पानी की समस्या का सामना करना पड़ता है, क्योंकि हमारा बुंदेलखंड सूखाग्रस्त क्षेत्र है। गर्मियों में जल का स्तर गिर जाने के कारण जमीनी स्रोतों से जल का आना कम हो जाता है। बहुत जल्द ही संघर्ष सेवा समिति क्षेत्रीय जनप्रतिनिधियों के समक्ष यह समस्या रखेगी। यदि किसी कारण समस्या के निराकरण में विलंब होता है तो संघर्ष सेवा समिति के माध्यम से उक्त स्थान पर हैंडपंप लगवाने का प्रयास किया जाएगा। अंत में आप सभी से और जनपदवासियों से अनुरोध करना चाहूँगा कि सशक्त लोकतंत्र के निर्माण के लिए अपने मत का प्रयोग करना अत्यंत आवश्यक है। चुनाव के दिन अपने घरों से निकलकर वोट जरूर डालें। समस्याओं का दौरा आता जाता रहेगा, लेकिन हमें अपने कर्तव्यों से पीछे नहीं हटना चाहिए। इस अवसर पर शाहनाज, नफीसा, शाहीन, नाजरा, सलमा, महजबीन, नगमा, शाकरा, सादिक खान, फिरोज अली सहित दर्जन लोग उपस्थित रहे। न्यूज़ नाइन भारत के लिए नईम खान की खास रिपोर्ट।
क्या नाम है आपका?
शहनाज।
संघर्ष सेवा समिति में किस समस्या से लेके आया
सर हम लोग पानी की समस्या को लेकर आए हैं। हम लोग मधुर मिलन इलाहाबाद बैंक चौराहे के सामने रहते हैं। सर हमारे इधर नल जो पाइपलाइन नगर निगम की बनाई हुई थी नाला, उसमें पाइपलाइनें हम लोगों की दब गई हैं, जिससे पानी वहाँ पे बिल्कुल नहीं आ रहा है। और जो हेडपम्प लगा हुआ था वो नाले द्वारा वो भी नगर निगम वाले ले गए, और जो कि वो हेडपम्प पंजीकृत है नगर निगम में।
वहाँ का जो पार्षद है उससे आपने कुछ
उनको सब कुछ मालूम है कि यहाँ पर मधुर मिलन के सामने कुछ भी वहाँ पे पानी की ना वो कोई टैंकर पहुंचवाते हैं, उन्हीं ने हटवाया था वो हेडपम्प।
हम्म,
और आज के उसमें इतने पानी के उसमें इतनी गर्मी में औरतें, घर की औरतें निकल निकल के दूसरों के इधर दरवाजों पे जंगलों में पानी लेने, और पार्षद तो हम लोगों की सुनते नहीं है,
हम्म। पार्षद साहब ने बोला तो पार्षद ने क्या, क्या कहा?
वो सुनते ही नहीं है। हाँ कर देंगे, ना कोई टैंकर भेजते हैं और ना ही कोई पानी का हेडपम्प लगाते हैं, ना सप्लाई पानी की देखते हैं वहाँ की। ये हाल है इस गर्मी में, और औरतों को निकल के बाहर पानी के लिए जाना पड़ता है। उनका कोई भी पार्षद का सहयोग नहीं है हम लोगों के साथ।
अच्छा आप संघर्ष सेवा समिति में आए हैं तो आपको मालूम था संघर्ष सेवा समिति में कि
बिल्कुल हमको सब कुछ मालूम था भाई साहब के बारे में कि समाज में भाई साहब हम मदद करते हैं लोगों की, और यही हम लोग को करवाएंगे, अन्यथा पार्षद ने और नगर निगम वालों ने तो कुछ नहीं किया।
तो चलिए ठीक है। पहले भी आप संघर्ष सेवा समिति में आए, आए हो तो आपको पहले भी क्या सहायता की गई, क्या हेल्प हेल्प
भैया हम जब जब आए भाई साहब के पास, जब तक हमको पूरा सहयोग भाई साहब से मिला है और भाई साहब ने सहयोग किया है।
क्या नाम है आपका?
फिरोज अली।
क्या समस्या लेके आए हैं आप?
पानी की समस्या भी है।
पानी की समस्या। तो वहाँ के पार्षद से आपने बोला नहीं पानी की समस्या?
सब कुछ बोला, सुनते नहीं है कोई। हम लोग दो साल से परेशान है, अभी तो दो महीने से अभी परेशान है।
संघर्ष सेवा समिति के बारे में आपको कैसे पता चला?
भाई साहब की खबर आती रहती है, भाई साहब करते हैं समाज के लिए, हम लोग इसलिए आए हैं।
तो क्या आश्वासन मिला भाई साहब से?
अब भाई साहब करवाएंगे जो भी करवाएं।
तो और वहाँ के माननीय जो लोग हैं उनसे कुछ आपने बो, बोला है पानी की समस्या को लेकर?
सिर्फ पार्षद से ही बोला और किसी से नहीं।
पार्षद ने क्या उत्तर दिया?
कुछ नहीं बोलते वो लोग, हाँ देख लेंगे देख लेंगे, बस ये आश्वासन देते हैं।
पहले भी आप संघर्ष सेवा समिति में आए, आए हो तो आपको पहले भी क्या सहायता की गई, क्या हेल्प हेल्प
भैया हम जब जब आए भाई साहब के पास, जब तक हमको पूरा सहयोग भाई साहब से मिला है और भाई साहब ने सहयोग किया है।
चूंकि अभी चुनावी माहौल है और आपके साथ ये समस्या चल रही है, तो आप इस बात के लिए क्या कहना चाहेंगी कि अभी तक भी आप लोग पानी से जूझ रहे हैं?
भाई पानी नहीं है तो वोट नहीं है, पानी नहीं है तो वोट नहीं है।
सांसद विधायक से आप क्या अपनी बात रखना चाहेंगे अगर आप वोट देना चाहती हैं तो?
पानी देंगे तो वोट देंगे, नहीं तो वोट नहीं है।
संदीप भैया, अब आपके पास बहुत सारी महिलाएँ आई हुई हैं, ये किस प्रकार की समस्या लेके आपके पास आई हुई हैं?
ये महिलाएँ हमारी बहनें सबरी जो भी आई हुई हैं, ये इलाहाबाद बैंक चौराहे से आई हुई हैं। उनकी सबसे बड़ी समस्या यह है, सिर्फ छोटी सी समस्या है कि हैंडपम्प नहीं है, गर्मी चल रही है, पानी की अर्थव्यवस्था बहुत ख़राब है, दिन रात परेशान होते हैं, दूसरे के यहाँ से पानी मांग कर पीते हैं और एक हैंडपम्प लगाना खैर कोई बड़ी बात नहीं थी। पार्षद जी से भी हम निवेदन करना चाहते हैं कि आपका वार्ड है और ये महिलाएं बहनें आपको वोट दिए, आपका सपोर्ट किए, तो कम से कम आपका यह अधिकार भी है और प्यार भी है कि जिस परिवार ने आपको एक सभासद के रूप में हम्म, चुना है तो आपको इनका ध्यान रखना चाहिए। और झाँसी की जनता चूंकि इस बात से अवगत है कि पहले भी एक बार ऐसा कई बार हो चुका है कि कई जगह पे प्रॉब्लम खड़ी हुई पानी की, जहाँ पे हमको सामने आना पड़ा। एक बार हाट के मैदान में भी इसी तरह की प्रॉब्लम आई थी, जब हम गाय को घास खिलाने के लिए वहाँ पहुँचे, गौ रक्षा समिति थी शायद उसके द्वारा, तो वहाँ पे हाट के मैदान के करीब दो ढाई सौ तीन सौ व्यापारियों ने इकट्ठे होकर ये कहा कि भाई साहब यहाँ हैंडपम्प के लिए हम बहुत परेशान हैं, माननीय लोगों से कई बार कह चुके हैं लेकिन हैंडपम्प नहीं लगा। तब हमने पहली बार वहाँ पर यह कहा था कि हाट के मैदान में दोबारा कदम हम तब रखेंगे जब यहाँ पे हम अपनी तरफ से हैंडपम्प लगवा देंगे। फिर वो हैंडपम्प लगा और वहाँ के सारे लोगों द्वारा बहुत सम्मान भी दिया गया। और आज भी अगर झाँसी में अपन कहते हैं कि सबसे आगे बढ़ रही है, मतलब डेवलपमेंट के मामले में, जहाँ पे भीड़ आ रही, सरकार द्वारा लाखों योजनाएं दी जा रही, वहाँ पे हमारे यहाँ का कोई भी बंदा हो वो प्यासा कैसे रह सकता है। यह बात तो खैर वास्तविकता में समझ से परे है, फिर भी आई हुई बहनों को मैं आश्वासन देना चाहता हूँ कि पाँच तारीख तक हमारे यहाँ चूंकि इलेक्शन का माहौल चल रहा है तो कुछ दिन और आपको थोड़ी सी दिक्कत होगी, लेकिन पाँच तारीख के बाद हम खुद सरकार से कह के, माननीय लोगों से कह के इस हैंडपम्प को लगवा देंगे। और अगर यह हैंडपम्प लगाने में असमर्थता होती है किसी के द्वारा, किसी भी माननीय द्वारा, तो इस बात का ही वचन देते हैं कि यह हैंडपम्प हम अपने पैसों से खड़े होकर स्वयं लगवा देंगे।
क्योंकि संदीप जी चुनावी माहौल है, लेकिन ये महिलाएं किसी नेता के पास न जाकर आपके पास आई हैं, आपके पास आई हैं, तो आप क्या कहना चाहेंगे इन सभी के लिए?
क्या होता है कि सत्य यह है कि हर शहर में और हर जगह पे एक समाज सेवी का होना जरूरी है, जिसके पास तक पब्लिक पहुंच सके, जिससे आम जनमानस बात कर सके कर सके। असल में क्या है कि कई नेताओं के यहाँ दिक्कत देखी गई है कि उनके यहाँ जब ये लोग जाते हैं तो इतनी मतलब व्यवस्थाएँ नहीं रहती कि इन लोगों को बात करने का उनसे मौका मिल सके। लेकिन फिर भी आजकल हमने यह देखने देखने को मिला है कि सरकार द्वारा जो माननीय लोग सेवा में लगे हुए हैं, उनके द्वारा जनता पर विशेष ध्यान दिया जा रहा है। और यही आशा हम अपने सभी लोगों से जो इस झांसी की बागडोर संभाले हुए हैं, सरकार का काम देख रहे हैं, तो इतना सा निवेदन मैं स्वयं हाथ जोड़ के करना चाहता हूँ कि आप इलाहाबाद बैंक से बहनें आई हुई हैं और बड़े गाँव गेट बाहर भी हमने ये प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखी नानमबाग चौराहे में। ऐसे कुछ ही एरिया झांसी में है जहाँ वास्तविकता में जल का बहुत ज़्यादा अभाव है। यहाँ पर विशेष इंटरेस्ट लेते हुए सभी माननीयों से निवेदन करना चाहता हूँ, क्योंकि झांसी में एक आध आदमी नहीं है जो बागडोर संभाले।
अभी के लिए फिलहाल इतना ही काफी। बने रहिए हमारे साथ छोटी से बड़ी खबर जानने के लिए न्यूज़ नाइन भारत पर। अब चाहूँगे इजाजत, नमस्कार।